हलो फ्रेंड्स मैंसल शब्बिर हुसेन और वाचिंग फीजियो और टॉक दोस्तो रेबीज एक ऐसी खतरनाक बिमारी है जिसके अंदर इंसान की जान भी चली जाती है क्योंकि यह वाइरस जो है रेबीज वाइरस यह हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट कर देता ह दोस्तो रेबीज वेक्सिनेशन यह एक ऐसा वेक्सिनेशन है एक ऐसा प्रिवेंटिव मेजर है जो हुमन्स को और एनिमल्स को प्रोटेक्ट करता है डेडली वाइरल इंफेक्शन रेबीज से दोस्तो आज की वीडियो में आपको यही जानकरी देंगे कि रेबीज वेक्स vaccination होता है और क्यों हमें रेभी के लिए vaccination लेना जरूरी होता है तो इस वीडियो को एंट तक दिखना बिल्कुल ना भूले चनल पर नए है चनल को सबस्क्राइब कर लीजिये और नीचे बैल यह को भी दवाना बिल्कुल ना भूले ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को दोस्तों रेबीज वायरस के ऊपर हमने पहले भी एक डेडिकेटट वीडियो बना रखी है जिसके उपर हमने आपको समझाया रेबीज वायरस क्या है कैसे फैलता है और साथ ही हमने हाइड्रोफोबिया के बारे भी आपको बत सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं रेबीज वैक्सिनेशन के बारे में तो रेबीज वैक्सिनेशन के बारे में बात करें उससे पहले थोड़ा ब्रीफ में जान लेते हैं कि रेबीज वायरस क्या होता है रेबीज वायरस बैसिकली एनिमल्स के सलाइ से इंसानों की शरीर में पहुंचता है रेवीज वाइरस दोस्तों अब बात करते हैं इसके वैक्सिनेशन के बारे में दोस्तों इसके वैक्सिनेशन के दो की ऐसे लोग जो veterinarians होते हैं या ऐसे लोग जो animal को handle करते हैं या ऐसे लोग जो laboratory के अंदर viruses के साथ deal करते हैं तो preventive measures के रूप में वो अपने आपको मतलब exposure हुआ नहीं किसी ने उनको काटा है नहीं किसी ने उनको scratch किया है बट कभी future में कोई animal उनको scratch करें तो उससे पहले उनके पास immunity हो उसके लिए जो vaccination दिया जाता है उसको हम कहते हैं pre-exposure profile axis दोस्तों अब बात करते हैं कि post-exposure profile axis क्या होता है अगर आपको किसी animal ने काट लिया या scratch कर दिया तो ये prevent करने के लिए गर virus आपके शरीर में चला गया ह तो वो virus आपके central nervous system तक ना पहुँच पाए उसके लिए हम vaccination का इस्तिमाल करते हैं तो इस condition को हम बोलते हैं post-exposure profile axis तो ये जितनी promptly दिया जाए जितनी जल्दी दिया जाए इसकी effectiveness उतनी ज्यादा होती है दोस्तों अगर आपको किसी animal ने या किसी dog ने या cat ने bite किया है या scratch क किया है तो डॉक्टर्स आपको vaccination लगाते हैं उसको हम बोलते हैं post-exposure profile axis अब बात करते हैं कि vaccination schedule क्या होता है rabies virus के ले रहे हैं यानि कि अगर आप कोई ऐसी जगे पर जाने वाले हैं जहां पर rabies virus फैला हुआ है या rabies virus prevalent है या जहां पर आपको rabies होने का खत्रा ज्यादा है तो ऐसे case में आपको doctors तीन डोस देते हैं selected time के अंदर तीन डोस vaccination के दिये जाते हैं for pre-exposure profile axis के तौर और अगर आपको किसी animal ने bite किया है या किसी domestic animal ने bite किया है तो doctors आपको several weeks तक different different shots देते हैं vaccination के depending on आपको कैसा exposure है कि किसी जानवर ने आपको bite किया है या scratch किया है या पहले कोई आपका history है vaccination का तो उस basis पर doctors decide करते हैं कि आपको कितने vaccination लगेंगे कुछ इस तरीके से rabies का vaccination किया जाता है डॉक्टरों के द्वारा animals को भी vaccinate किया जाता है rabies virus के लिए कई countries ने protocols बनाये हुए हैं जिसमें आपको domestic animals को जब आप पाल रहे हैं तो आपको उनका yearly vaccination करवाना जरूरी होता है कई countries में यह protocol है कि जहां पर आपको अपने cat का dog का और different type के animals जो आप पाल रहे हैं उसके अंदर आपको rabies vaccination करवाना है दोस्तो rabies vaccination के उपर हमने एक detailed article लिखा हुआ है अगर आपको आपको पढ़ना चाहते हैं तो उसकी link मैं आपको description box में दे दूँआ हूँ